मुख्यमंत्री Ashok Gaholt के आदेशों का होटल रेस्टोरेंट एसोसिएशन के साथ क्लब और शॉपिंग मॉल संचालकों ने स्वागत किया है। संशोधित गाइडलाइन के तहत अब कल से प्रदेश में होटल, शॉपिंग मॉल, क्लब और रेस्टोरेंट खोले जा सकेंगे। गौरतलब है कि कोरोना संकट के बीच करीब ढाई महीने से होटल, शॉपिंग मॉल और क्लब, रेस्टोरेंट बंद थे। करीब दस हजार करोड़ रुपए का कारोबार ठप था। इससे पांच लाख लोग बेरोजगार थे। वहीं छूट के बाद क्रेडाई Rajasthan के चेयरमैन और शॉपिंग मॉल संचालक गोपाल गुप्ता ने मुख्यमंत्री Ashok Gaholt का आभार जताया। साथ ही उन्होंने सभी व्यापारी वर्ग को सलाह दी कि सरकार की गाइडलाइन का पूरी तरह पालन करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइजेशन का पूरी तरह ख्याल रखें।
हमारे मुख्यमंत्री इतने दूरदर्शी हैं कि ये जनमानस में क्या चल रहा है उसका आंकलन करके निर्णय करते हैं। आपने महसूस किया कि बड़े व्यापारी कर्जा लेकर के शॉपिंग मॉल बनाते हैं, होटल बनाते हैं। इनके बंद होने से उनके आय में कमी आई है और जो इंस्टॉलमेंट पे करनी होती है चुका नहीं पा रहे हैं। और छोटे-छोटे व्यापारी इन मॉल के अंदर बैठ करके व्यवसाय करते थे बेचारे, वो सब बेरोजगार हो गए हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने उस बात का आंकलन करके ये निर्णय लिया है और एक गाइडलाइन जारी की है। और मैंने अपने सारे मेंबर्स को इस बात के लिए सख्ती से निर्देश दे रखे हैं, किसी भी गाइडलाइन का आप वायलेशन नहीं करेंगे, क्योंकि आप चाहे निर्माण कर रहे हैं, चाहे चालू होटल में, अपार्टमेंट में, शॉपिंग मॉल में कोई प्रवेश कर रहा है, आपको उस गाइडलाइन की पालना करना बहुत जरूरी है।